मार्च के महीने में lockdown का ऐलान हुआ, जिसकी वजह से कुछ लोग जो कि किसी काम की वजह से दूसरे राज्य में गए थे वो वहीं फंस गए। यहाँ तक कि दूसरे विदेशों से लोग आए हुए थे वो में फंस गए। भारत के भी कुछ नागरिक विदेशों में जाकर फंस गए। उत्तर प्रदेश के कोल्हुआ उर्फ सिहोरवा गांव से एक खबर सुन, सुनने में आ रही है कि यहाँ पर शिव मंदिर में lockdown के कारण एक फ्रांसीसी परिवार फंसा हुआ है। में रहते हुए अब इन्हें लगभग दो महीने से भी ज्यादा समय बीत चुके हैं और अब तो ये पूरा परिवार यहाँ पर रहता है। साथ ही कहा जा रहा है कि ये फ्रांसीसी परिवार भोजपुरी भी बोलने लगा है। बता दें आपको कि फ्रांस के टूलूज शहर में रहने वाली पैट्रिस अपनी पत्नी और बच्चों के साथ टूरिस्ट वीजा को पाकिस्तान की वाघा बॉर्डर से होते हुए भारत आए थे, जिन्हें भारत विविध जगहों पर घूमने के बाद नेपाल जाना था। लेकिन इसी बीच कोरोना शरण देश में lockdown का ऐलान हुआ और नेपाल सीमा सील होने की वजह से वो नेपाल न सके। उसके बाद उन्होंने बॉर्डर खुलने तक कोल्हुआ गांव में स्थित एक मंदिर को ही अपना आशियाना, जहां उन्होंने lockdown को यादगार बनाने के लिए पूरे परिवार के साथ रोपण किया, यानी कि पेड़ पौधे लगाए। पैट्रिस पैलरस की पत्नी ओपोलो माइक टाइड ने कहा कि यहाँ जैसे जैसे समय व्यतीत हो रहा है वैसे वैसे लोगों के साथ अपनापन लगने लगा है और इन तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रही हैं। यहाँ पर इस फ्रांसीसी परिवार ने ये भी कहा कि फ्रेंच के अलावा सिर्फ बोलना जानते थे वो लोग, लेकिन गांव की महिलाओं के साथ साथ बच्चों के साथ साथ बात करते करते अब वो भोजपुरी बोलना भी सीख गए हैं और गांव की भाषा में बात करने में उन्हें बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है। आपको बता दें यहाँ पर कि इस परिवार को अब गांव अपना मानने लगे हैं और वहीं अब ये फ्रांसीसी परिवार भी गांव को लोग गांव के लोगों को अपना समझने लगे हैं, गांव के लोगों के साथ घुल मिल गए हैं और अब इन्हें गांव के लोगों के साथ काफी ज्यादा मजा भी आने लगा है। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से आरती रिपोर्ट।
Next nine news Bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।